अस्सलाम वालेकुम क्लास फिफ्थ। अपने आज के साइंस के लेसन में हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर टू है अबाउट माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स। आपने माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स का नाम पहले भी सुना होगा। बहुत छोटे जानदारों को हम कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज़म। माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स का वर्ड दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। माइक्रो माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल। ऑर्गेनिज़म्स ऑर्गेनिज़म्स कहते हैं लिविंग थिंग्स को, यानी जानदारों को। Small living things are called micro organisms. Micro organisms बच्चे इतने छोटे होते हैं कि ये हमें आम तौर पर अपनी आम आँख से नज़र नहीं आते, बल्कि हमें इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ता है। मैं आपको माइक्रोस्कोप के बारे में भी पढ़ा बताऊंगी और माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स के बारे में भी बताऊंगी। बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स होते हैं हमारे इर्द गिर्द, हवा में, पानी में, मट्टी में, इधर उधर हर जगह ये मौजूद होते हैं। और होते क्या हैं? Micro organisms are living things that we can not see with naked eye. ये ज़िंदा जानदार चीज़ें होती हैं जिन्हें हम अपनी आम आँख से नहीं देख सकते। जब हम इनको माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो माइक्रोस्कोप क्या करता है, उन माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स को उनके असल साइज़ से फिफ्टीन हंड्रेड टाइम्स बिगर करके दिखाता है ताकि हम उनको इजीली ऑब्ज़र्व कर सकें। उनकी बॉडी को, उनका स्ट्रक्चर कैसा है, उनकी शेप कैसी है, ये सब हमें माइक्रोस्कोप में पता चलता है। अब माइक्रोस्कोप क्या है? It is an instrument that is used to see very small objects that can not be seen by naked eye. ये वो आला है जो बहुत छोटी चीज़ों को देखने के लिए इस्तेमाल होता है जो हमें अकेली आँख से नज़र नहीं आते। बेसिकली माइक्रोस्कोप होता क्या है बच्चे, इसके अंदर लेंस लगे होते हैं। लेंस का फंक्शन होता है कि वो ऑब्जेक्ट्स को, चीज़ों को उनकी असल जिसामत से बड़ा करके दिखाता है। हम उसको कितना बड़ा करना चाहते हैं ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। इसके लिए हम मुख्तलिफ़ किस्म की माइक्रोस्कोप्स यूज़ कर सकते हैं। सिंपल माइक्रोस्कोप भी, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप भी। सिंपल माइक्रोस्कोप जो है वो हमें इमेज तो दिखा देता है लेकिन उसको मैग्नीफाई करके, यानी बहुत बड़ा कर कर नहीं दिखा सकता। लेकिन जब हम उसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो उसके साइज़ को काफ़ी हद तक बड़ा कर कर दिखाता है। तो हमें माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स को देखने के लिए सिंपल माइक्रोस्कोप भी इस्तेमाल हो सकती है और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप या कंपाउंड माइक्रोस्कोप को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन है कि ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। Micro organisms are found in soil, मट्टी में, एयर, हवा में, वाटर, पानी में, और हर जगह तकरीबन ये पाए जाते हैं। और क्योंकि ये हमें नज़र नहीं आते इसलिए हमें महसूस नहीं होते कि ये यहाँ मौजूद हैं या नहीं है, क्योंकि बहुत छोटे होते हैं। ग्रुप्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स, इनके ग्रुप्स कितने हैं, इनको हमने मुख्तलिफ़ ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है। किस बेसिस पर? On the basis of their structure, shape and feeding habitat. उनकी जिसामत कि किस तरह के हैं, उनकी शेप, शक्ल की बिना पर और उनके फीडिंग हैबिटेट पर, यानी किस चीज़ पर जो है उनकी खुराक का इन्हिसार होता है।
इन्हीं बेसिस पर हमने इनको तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है। There are three main groups of microorganisms which are viruses, bacteria and fungi. आज हम वायरसेस के बारे में पढ़ेंगे। वायरस वर्ड जो है इसका मतलब होता है पॉइजन। पॉइजन मीन जहर। ये जहरीले भी होते हैं और ये इनकी ग्रोथ कैसे होती है। कोई भी वायरस जब किसी बॉडी के अंदर दाखिल हो जाता है तो उसके अंदर जाकर वो अपनी जैसी ही नई कॉपीज़ प्रोड्यूस करता है, नए ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस करता है। किसी भी ऑर्गेनिज़म की बॉडी के अंदर इसकी रिप्रोडक्शन हो रही होती है तो एक वायरस जो है वो अपनी मज़ीद अपने ही जैसे बहुत सारे वायरसेस को प्रोड्यूस कर लेता है किसी भी ऑर्गेनिज़म जिसे होस्ट कहते हैं उसकी बॉडी के अंदर। वायरसेस डिजीज़ कॉजिंग होते हैं मोस्टली। ये जहाँ भी जिस ऑर्गेनिज़म की बॉडी में भी एंटर होंगे उनमें कोई ना कोई डिजीज़ कॉज करेंगे। मेन डिजीज़ जो वायरसेस से फैलती हैं वो पोलियो है और फ्लू है। तो आपने क्या याद करना है बच्चों अपने लेसन में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इंट्रोडक्शन के ये होते क्या हैं, हम इनको कैसे ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, उसके लिए हमें माइक्रोस्कोप यूज़ करनी होती है। माइक्रोस्कोप क्या होता है इसकी डेफिनेशन, देन देयर डिस्ट्रीब्यूशन कि ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, फिर ग्रुप्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कितने हैं और किस बेसिस पर हमने इनको क्लासीफाई किया हुआ है। इसी तरह से आप फ़र्स्ट ग्रुप जो है वो इसका याद करेंगे वायरसेस। वायरसेस का मीन जैसे मैंने आपको बताया पॉइजन, ग्रोथ कैसे होती है और कौन कौन से डिजीज़ काज करते हैं, ये सारा आप याद करेंगे। और जो आपने राइट करना है बच्चे वो है डिफ़ाइन करना है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को एंड माइक्रोस्कोप को। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और माइक्रोस्कोप की आपने डेफिनेशन राइट करनी है। क्वेश्चन नंबर टू है where are micro organisms found, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। अभी मैंने आपको बताया they are found in soil, air, water E T C. Question number three है what are main groups of micro organisms. Main groups बताने हैं आपने, हमारे पास थ्री हैं, वायरसेस हैं, बैक्टीरिया हैं एंड फंजाई हैं। इनकी डिटेल्स आप नहीं लिखेंगे, सिर्फ आपने इनके ग्रुप्स के नेम लिखने हैं। नेक्स्ट लेसन में हम इंशाल्लाह बैक्टीरिया और फंजाई की डिटेल पढ़ेंगे। आपने इसको अच्छे से याद करना है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।